सीए फाइनल के साथ मैं dataanalytics करूं तो आसान रहेगा, सीए फाइनल के साथ मैं fintech करूं तो आसान रहेगा। अगर आपको सीए फाइनल के साथ दोनों करने पड़े तो कैसा रहेगा? जी स्टूडेंट्स, आपको पता चल ही गया होगा कि ICAP ने एक नोटिफिकेशन लॉन्च किया है कि जिसके तहत सितंबर 2024 से आपको दोनों handsoncourse करने हैं मर्ज करके। तो आपके पास ये जो ड्यूरेशन मौजूद है सितंबर 2024 तक, ये बहुत क्रूशियल टाइम है कि आप लोग अपने लिए एक आसानी सिलेक्ट कर लें। आप लोग दोनों कोर्सेज में से कोई एक ऑप्ट कर सकते हैं, तो do it as soon as possible कि आप कल या परसों एक हफ्ते के अंदर डिसाइड करें कि आपने dataanalytics करना है या आपने fintech करना है। आप जल्द से जल्द अपने आप को रजिस्टर करें ताकि आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो जाए और 3 महीने के अंदर आपको आपका सर्टिफिकेट मिल जाए और मोस्ट प्रोबेबली आप जुलाई के अटेम्प्ट में अपना handsoncourse पास करके अपने आप को 2 handsoncourses से बचा लें। तो मैं आप सबको मोटिवेट कर रहा हूं, आप सबको पुश कर रहा हूं, आप सबको मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप जल्द से जल्द अपने आप को रजिस्टर करें किसी एक handsoncourse में, ताकि आपको आगे जाके दोनों handsoncourses ना पढ़ने हो। अगर आपने दोनों handsoncourses पढ़ने ही हैं तो IQ SCHOOL OF FINANCE वैसे भी आपको कॉम्प्लीमेंट्री एक handsoncourse के साथ दूसरा handsoncourse तो ऑफर कर ही रहा है, लेकिन यहां पे अगर आपने दोनों के पेपर्स देने पड़े तो सोचे वो कितना ज्यादा हेक्टिक हो जाएगा। सीए फाइनल वैसे ही आसान नहीं है, तो इसे मजीद मुश्किल ना बनाएं और आप जल्द से जल्द अपने आप को किसी एक handsoncourse में रजिस्टर कर लें। Thank you.